हाँ, इससे पहले एक प्रश्न आया था स्पोरोफाइट, स्पोरोफिटिक कंडीशन और गैमेटोफिटिक कंडीशन या स्पोरोफिटिक जनरेशन या गैमेटोफिटिक जनरेशन में फर्क क्या है, इसके बारे में जानने के लिए देखिए क्या कहते हैं। स्पोरोफिटिक फिटिक जनरेशन, जनरेशन का मतलब पीढ़ी, और गैमेटोफिटिक, गैमेटोफिटिक जनरेशन। दिखाई दे रहा है सबको? एक बार इन्फॉर्म कर दीजिए, सभी लोगों को दिखाई दे रहा है तो। ठीक, चलिए स्पोरोफिटिक जनरेशन और गैमेटोफिटिक जनरेशन। एक्चुअली जो पीढ़ी है जनरेशन, या हम ये कहें पीढ़ियां जो हैं एकांतर क्रम में एक दूसरे के बाद आती रहती हैं। जैसे जनरेशन, अगर ये पीढ़ी है, पीढ़ी मतलब स्पोरोफिटिक जनरेशन का मतलब युग, एक तो होता है बीजाणु, स्पोर का मतलब होता है बीजाणुद्भिद, बीजाणुद्भिद पीढ़ी, बीजाणुद्भिद पीढ़ी, पीढ़ी Hindi में कहेंगे इसे, और इसे कहेंगे युग्मकोद्भिद पीढ़ी, युग्मकोद्भिद पीढ़ी। दो पीढ़ियां होती हैं, तो ये पीढ़ी एक के बाद दूसरी आती रहती है, एक के बाद दूसरी आती रहती है। इसी को गैमेटोफिटिक के बाद से गैमेटोफिटिक यानी कि युग्मकोद्भिद के बाद स्पोरोफिटिक और स्पोरोफिटिक के बाद गैमेटोफिटिक, ये बारी बारी से आता रहता है, ये बारी बारी से चलता रहता है। इसी को कहते हैं पीढ़ी एकांतरण, पीढ़ी एकांतरण, एकांतरण। बच्चों अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन भी कहेंगे।
अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन कहेंगे इसे, ठीक है। देखिए बच्चों, किसे कहेंगे, इसकी शुरुआत करते हैं। आप लोगों को ये हमेशा क्लियर हो जाएगा हमेशा के लिए कि किसे गैमेटोफिटिक पीढ़ी कहेंगे, किसे स्पोरोफिटिक कहेंगे, और जो प्लांट हमें दिखाई दे रहे हैं यानी एंजियोस्पर्मिक प्लांट, उसमें वास्तव में कौन सी पीढ़ी होती है जो हमें दिखाई दे रही होती है। आइए देखते हैं, एक फ्लो चार्ट बनाएंगे, उससे आपको आपको बिल्कुल स्पष्ट हो जाएगा। सबसे पहले आप लोग पौधा देखते हैं, नॉर्मल पौधा, सभी लोगों ने पौधा देखा है, ठीक है। जो पौधा होगा बच्चों वह होगा टू एन, यानी कि उसके अंदर गुणसूत्रों की जो संख्या होगी वो टू एन के क्रम में होगी। टू एन का मतलब होता है दो पेयर, एक पेयर एक पेयर में पाए जाएंगे, जब भी पाए जाएंगे पेयर में पाए जाएंगे। अगर कोई भी गुणसूत्र होगा वो इस तरह के एक पेयर में पाए जाएंगे, इसे कहेंगे टू एन। जब इसमें से एक अलग हो जाता है तो वो सिर्फ हो जाएगा एन, एन, ठीक है। इस, इसको याद रखिएगा, मिटा दे रहे हैं क्योंकि बोर्ड छोटा है, ठीक। ठीक है, पौधा टू एन। बच्चों पौधे में फ्लावर यानी कि पुष्प आएगा, पुष्प आएंगे ना, ये भी टू एन, ध्यान दीजिएगा अभी तक सब टू एन चल रहा है। अब एक पुष्प में कल हमने आप लोगों को पढ़ाया था मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होंगे, मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी पाए जाएंगे, एंड्रोइसियम या गाइनोइसियम, एंड्रोइसियम या गाइनोइसियम, ये भी टू एन ही होंगे, अभी कोई विभाजन नहीं हुआ है, एंड्रोइसियम या गाइनोइसियम, ठीक, जिसे हम लोग पुमंग कहते हैं। एंड्रोइसियम को क्या कहेंगे? पुमंग, और इसको कहेंगे जयांग, पुमंग और जयांग। जो Hindi भाषी स्टूडेंट्स हैं आप लोग देख सकते हैं, एंड्रोइसियम का मतलब पुमंग और गाइनोइसियम का मतलब होता है जयांग। सबको दिखाई दे रहा है, ठीक।
बच्चों यह भी यहां से देखिए, यहां टू एन, यहां टू एन, यहां टू एन, ये टू एन, ठीक है। ध्यान दीजिए, स्पोरोफिट का मतलब होता है, यहां देखिएगा स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइटिक जनरेशन, वह जनरेशन जो स्पोर को प्रोड्यूस करे, जो स्पोर को प्रोड्यूस करे, स्पोर को प्रोड्यूस करे, वह जनरेशन क्या कहलाती है? Sporophytic generation. यह तो ही परिभाषा, वह जनरेशन जो स्पोर को प्रोड्यूस करे स्पोरोफिटिक जनरेशन। और गैमीटोफिटिक में आएगा वह जनरेशन जो गैमीट्स बनाए, वह जनरेशन जो गैमीट्स को प्रोड्यूस करे, उसे कहेंगे गैमीटोफिटिक जनरेशन। डिफरेंस क्या होगा बच्चों? जो हम आवृतबीजी पौधे आम, नीम इत्यादि देखते हैं तो उसमें हम जड़ देखते हैं, रूट्स, तना देखते हैं, स्टेम, और पत्ती देखते हैं, देखते हैं ना। तो जो आवृतबीजी पौधों का स्पोरोफिटिक जनरेशन है उसके पास क्या होगा? जड़ होगा, तना होगा और पत्ती होगा। फिर से सुन लीजिए, वह जनरेशन जो बीज बनाए उसे क्या कहेंगे? स्पोर प्रोड्यूस करना कहेंगे, और उस जनरेशन को कहेंगे स्पोरोफिटिक जनरेशन। तो जो हम लोग जड़, तना, पत्ती देख रहे हैं बच्चों, वो किस जनरेशन की है? वो जनरेशन प्रदर्शित कर रहा है स्पोरोफिटिक जनरेशन, स्पोरोफिटिक जनरेशन को प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक। तो गैमीट कहाँ बनेंगे? अब गैमीट जब कहाँ बन रहा है मैं यहाँ आपको दिखा रहा हूँ। बस यह जान जाइए कि स्पोरोफिटिक जनरेशन स्पोर बनाती है तथा जड़, तना तथा पत्ती द्वारा प्रदर्शित की जाती है, इतना जानिए, ठीक है। मिटा रहे हैं, आप लोग वीडियो को पीछे करके भी देख सकेंगे। अब बच्चों भाई एंड्रोइसियम बन गया, एंड्रोइसियम बन गया तो उसके अंदर क्या बनेगा? पॉलन सैक, कल हमने बनाया था ना, पराग कोश, पराग कोश या पॉलन सैक। Hindi अंग्रेजी दोनों में बता रहे हैं, कोई डरने की आवश्यकता नहीं है। जिसको नहीं समझ में आएगा आप कमेंट लिख दीजिएगा, हम समझ जाएंगे। नहीं दिखाई देगा तो भी बता दीजिएगा। परागकोश बनेगा और जयांग के अंदर ओव्यूल यानी कि अंडाणु होगा। जयांग के अंदर क्या होगा? स्त्री केसर या बीजांड या ओव्यूल होगा, बीजांड, बीजांड या ओव्यूल, ठीक है, बना लीजिए बच्चों। इसी परागकोश के अंदर पॉलन ग्रेन्स बनते हैं, पॉलन ग्रेन्स बनते हैं। तो डायरेक्ट पॉलन ग्रेन्स नहीं बनेंगे, पॉलन ग्रेन्स को कहेंगे लघु बीजाणु। क्या कहेंगे? लघु बीजाणु, लघु बीजाणु, पहले भी बनेगा लघु बीजाणु धानी में, जो कहाँ बनते हैं, लघु बीजाणु धानी। अब यहां से मैं टर्न ले लूंगा, बीजांड के अंदर क्या बनेंगे, गुरु बीजाणु, बीजांड के अंदर क्या बनेंगे, गुरु बीजाणु धानी, गुरु बीजाणु धानी। इंग्लिश में भी लिख देते हैं बच्चों, जो स्टूडेंट्स इंग्लिश मीडियम से हैं। <coughs> माँ, ठीक है, गुरु मेगा स्पोर है, मेगा, मेगा स्पोर बनेगा, मेगा स्पोर बनेगा, मेगा स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइट, ठीक है, तो मेगा स्पोर सैक बनेगा, mega spore sac, spore sac, और यहाँ पे micro spore sac, micro spore sac. Turn ले रहे हैं बच्चों यहाँ से ऐसे, ठीक है। देखिएगा माइक्रोस्पोर सैक के अंदर बनेंगे माइक्रोस्पोर्स, माइक्रोस्पोर। अब यहां देखिएगा बच्चों, यहां तक मैंने बताया था कि सब टू एन चल है, परागकोश भी टू एन है, बीजांड भी टू एन है, माइक्रोस्पोर सैक भी टू एन है, मेगास्पोर सैक भी टू एन है। इसके अंदर बनने वाले माइक्रोस्पोर यानी कि लघु बीजाणु, लघु बीजाणु बच्चों यहां पर ही मियोसिस की प्रक्रिया हुई है। मियोसिस का मतलब अर्धसूत्री विभाजन, मियोसिस का मतलब अर्धसूत्री विभाजन यहां पे ही हुआ है। यहां पर भी मियोसिस होगी मेगास्पोर्स में, तो यहां बनेगा गुरु बीजाणु, गुरु बीजाणु, ठीक है। यहां तक नोट करिए, सबको दिखाई दे रहा है। चलिए अब हम यहां से टर्न लेकर के आ जाएंगे ताकि आप सबको स्पष्ट हो सके, सबको दिखाई दे रहा है। यहां चलिए, गुरु बीजाणु का मतलब मेगास्पोर, मेगा स्पोर, और यहां होगा माइक्रोस्पोर, माइक्रोस्पोर।
ये तो यहीं से, ये एन होगा बच्चों, ये क्या होगा एन, इसका मतलब क्या, अर्धसूत्री विभाजन यहाँ हो चुका, तो ये हो जाएगा एन, ये भी हो जाएगा एन, ठीक है, ये हो जाएगा एन और ये हो जाएगा लघु बीजाणु। बच्चों ये जो बना है ना, गुरु बीजाणु और लघु बीजाणु, गुरु बीजाणु और लघु बीजाणु, यही गैमीट है। क्या है? यही गैमीट, यही गैमीट है। ध्यान देखिए, यही गैमीट है। यानी जो जनरेशन, ध्यान दीजिएगा, जो जनरेशन कि क्या प्रोड्यूस करती है, गैमीट प्रोड्यूस करती है, उसे हम कहते हैं क्या, गैमीटोफिटिक जनरेशन। आइए पहले पूरा सर्किल पूरा कर लेते हैं, उसके बाद से आगे दिखाते हैं आपको कैसे। थोड़ा नीचे से करेंगे, आगे यहां से करेंगे। अब गुरु बीजाणु में क्या होगा, बहुत सारे गुरु बीजाणु में गुरु बीजाणु बन गया। इस गुरु बीजाणु में दो चीजें बन जाएंगी, इस गुरु बीजाणु में दो चीजें बनेंगी, ठीक है। पहला बनेगा इंडोस्पर्म, इंडोस्पर्म जो भोजन देगा बीज को, और एग बनेगा, इंडोस्पर्म और एग बनेगा, अंड, ठीक है, इंडोस्पर्म या एग बनेगा। और ये आगे चल के दो मेल गैमीट बनेंगे, दो मेल गैमीट बनाएंगे, दो male gamete, male gamete one और मेल गैमीट टू। इसको आप लोग स्पर्म भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये प्लांट्स के स्पर्म है, प्लांट्स के स्पर्म है। फिर से एक बार शुरू करें। पौधा था टू एन, जो जड़ तना पत्ती में विभाजित था, उसका पुष्प भी टू एन होगा। उस पर दो तरह फ्लावर पुष्प है, फ्लावर पुष्प में androecium male gamete, male gamete वो बनेगा, मेल पार्ट है, गाइनोसियम फीमेल पार्ट है, पुमंग कहते हैं, जयांग कहते हैं। परागकोश में पॉलन सैक, एंड्रोसियम में बनेगा परागकोश, परागकोश के अंदर पॉलन ग्रेन यानी कि माइक्रोस्पोर सैक, उसके अंदर बनेंगे पॉलन ग्रेन जो कि अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा बनाए जाते हैं। देखिए, और फिर गुरु बीजाणु मेगा स्पोर के द्वारा एग और एंडोस्पर्म का विकास होगा। यहां तक बनेगी, चार चीजें हमारे पास अब आ गई हैं। अब ये सब क्या चीजें, ये मेगा स्पोर, तो एग और एंडोस्पर्म गैमीट दोनों बने, ये सब एन है। ये सब क्या चीज है, एन है, एन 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 और एन, ये सब क्या है, अर्धसूत्री विभाजन द्वारा बनाए गए। बच्चों जो ये एग है, एक मेल गैमीट आगे चल के इससे साथ फ्यूज करेगा, एक मेल गैमीट इससे साथ चल के फ्यूज करेगा और बना देगा जाइगोट। जाइगोट का मतलब युग्मनज, युग्मनज।
जाइगोट का मतलब युग्मनज। अच्छा, लेकिन बन तो गया, इसको खाना कौन देगा, भोजन कौन देगा? ये इंडोस्पर्म बेटा। इंडोस्पर्म की खास बात होती है बच्चों, ये टू एन ही होते हैं, ये टू एन ही होते हैं। क्यों? क्योंकि इनका गुरु बीजाणु से डेवलपमेंट नहीं होता है, ये सीधे ढानी से ही बन जाते हैं। ओव्यूल में ही एक हिस्सा होता है एक, ये टू एन ही होते हैं। ये यहाँ चले आए और ये यहाँ चल के इससे मिल जाएंगे, यहाँ चल के इससे मिल जाएंगे, ठीक है। इंडोस्पर्म और मेल गैमेट क्या बने? अब ये ध्यान दीजिएगा, टू एन है और एक एन है, थ्री एन। ये पूरा जो है अगर ऐसे ध्यान से देखा जाए, इसका नाम यूं कह दें, इंडोस्पर्म ना करके, इंडोस्पर्म ना करा जाए, सेकेंडरी न्यूक्लियस, द्वितीयक secondary nucleus, D R secondary nucleus, secondary द्वितीयक, द्वितीयक न्यूक्लियाई या द्वितीयक केंद्रक, द्वितीयक केंद्रक ये बना। अगर ये यहां से यहां आ गया और ये इससे मिल गया तो ये बनाएगा इंडोस्पर्म। अब जाके ये बनाएगा इंडोस्पर्म, इंडोस्पर्म जो कि हो गया थ्री एन। इसको Hindi में भी एंडोस्पर्म ही कहते हैं, एंडोस्पर्म। इसका क्या काम होता है बेसिकली? इसका काम होता है इसको न्यूट्रिशन देना, इसको न्यूट्रिशन माने पोषण देना, न्यूट्रिशन देना। यहाँ इसका काम खत्म करते हैं, इसको आगे बढ़ाते हैं, इसको आगे बढ़ाते हैं। जाइगोट जो है अब डेवलप करेगा एम्ब्रियो में। एम्ब्रियो धीरे धीरे प्लांटलेट, प्लांट मतलब छोटा पौधा, और उसके बाद ये आगे चल के बड़ा पौधा, और ये सब क्या होंगे? टू एन होंगे। ये सब क्या होंगे? टू एन होंगे। एक बार आप फिगर को बना दीजिए, ठीक है। यहां से यहां तक आप देखिए, हम अगर ऐसे कर दें, कहां से कहां तक, ठीक है, गुरु बीजाणुधानी तक और लघु बीजाणुधानी तक, यहां से एम्ब्रियो से शुरू करके और गुरु बीजाणुधानी और लघु बीजाणुधानी तक अगर चले जाएं तो ये सब आ जाएंगे जो बीज बनाएंगे, जो बीज बनाने वाले में आ जाएंगे। मतलब क्या है, ये हो जाएंगे स्पोरोफाइट, ये हो जाएंगे स्पोरोफिटिक जनरेशन, स्पोरोफिटिक जनरेशन। और जो बीज बन जाता है के बाद यहाँ इधर की तरफ आ जाएगा ये गैमेटोफिटिक जनरेशन, गैमेटोफिटिक यानी कि युग्मकोद्भिद अवस्था, गैमेटोफिटिक जनरेशन, युग्मोद्भिद अवस्था, युग्मक बन गए ना, युग्मक बन गए। तो जो हम प्लांट देख रहे हैं ना बच्चों, जो बड़ा सा पौधा है, पेड़ देख रहे हैं, वह क्या है? वह है स्पोरोफाइट। वह क्या है? स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइट। जब मैं लोअर बॉटनी पढ़ाऊंगा तो कहीं कहीं बताऊंगा कि जड़ तना पत्ती में जब हम आवृत बीजी पढ़ते हैं उसमें जो भी हिस्सा हमें जड़ तना पत्ती दिखाई दे रही है वह तो है स्पोरोफाइट, लेकिन जब एल्गी से शुरुआत करेंगे उस समय गैमेटोफाइट हुआ करते थे, कैसे कैसे डेवलपमेंट हुआ ये सारी चीज़ें बताऊंगा। फिलहाल आप यह जानिए कि आवृत बीजी पौधों में जो पौधा हमें जड़ तना पत्ती के साथ दिखाई दे रहा है वह रिप्रेजेंट कर रहा है स्पोरोफिटिक कंडीशन को। ठीक है, बना लीजिए, हटा रहे हैं स्पोरोफिटिक कंडीशन को। अब हम बात करेंगे बच्चों कैसे जो है पुमंग के अंदर परागकोश डेवलप होता है और परागकोश के अंदर कैसे पॉलन ग्रेन्स उत्पन्न होते हैं, पुमड़ू कैसे उत्पन्न होते हैं। ठीक है, पुमड़ू कैसे उत्पन्न होते हैं, कैसे उत्पन्न होते हैं। ठीक है, तो लिखिएगा आवृतबीजी पौधों में परागकोश का विकास, आवृतबीजी पौधों में परागकोश का विकास, पौधों में परागकोश का विकास, परागकोश का विकास, डेवलपमेंट ऑफ, ठीक है, pollen sac in angiospermic plant कैसे होता है देखते हैं। हेडिंग मिटा रहे हैं आप। देखिए स्टूडेंट्स, सामान्य अवस्था में हमने कल जो फिगर बनाया था वो ये बना दिया था, ऐसे बनाया था हमने। इसमें लोब नंबर वन, ठीक है, एंथर लोब वन, कोई भी टू कर दिया था, इसको वन कर दिया था, एंथर लोब वन। ये क्या था? कनेक्टिव, जिसकी सहायता से दोनों लोब और ये फिलामेंट जुड़े रहते हैं। ठीक है, फिलामेंट यानी कि तंतु जुड़े रहते हैं। अब बच्चों इसको काट के देखा गया था, कैसा स्ट्रक्चर दिख रहा था, ऐसा कुछ दिख रहा था, ऐसा स्ट्रक्चर दिख रहा था जिसमें चार पॉलन सैक दिखाई दे, चार पॉलन सैक, एक दो तीन चार पॉलन सैक दिखाई दे रहे थे, ठीक है, पॉलन सैक हमें दिख रहे थे। अब कैसे इनका विकास हुआ है और कैसे इसके अंदर छोटे छोटे पॉलन ग्रेन्स भरे हैं, हम यह देखना आज देखेंगे इसको, ठीक है। सब में भरे रहते हैं छोटे छोटे। फिर यही डिस्पर्सल होकर के गाइनोइसियम में पहुंचते हैं, इसी में स्पर्म होता है, इस दोनों sperm male one male two, sperm one sperm two, और जाकर के कैसे फ्यूज करते हैं, ये प्रक्रिया पॉलिनेशन में पढ़ाएंगे। फिलहाल आज हम देखेंगे कैसे यह डेवलप हुआ है, ठीक है। चलिए देखते हैं कैसे डेवलप हुआ है। अब बच्चों यहां देखिए, हमने अभी बताया यूं था, यूं बना, ठीक। यहां देखिए इसको कट कर दिया, इसमें से कोई एक कोशिका, इसमें से कोई ऐसे, यहां देखिए इन चारों की एक एक कोशिका, इसके नीचे की एक एक कोशिका अन्य कोशिकाओं से थोड़ी बड़ी हो जाती है, अन्य कोशिकाओं से थोड़ी बड़ी हो जाती हैं। बाकी छोटी छोटी कोशिकाएं हैं पास में, देखिए इनके पास छोटी छोटी कोशिकाएं हैं, लेकिन ये कोशिका क्या होगी, थोड़ी बड़ी होगी, थोड़ी थोड़ी बड़ी हो गई है ये। One cell at each corner, at each corner become enlarged and distinguished from the other, and distinguished माने अलग दिखाई देती हैं from the other.
घबराना नहीं है, इंग्लिश से कोई बहुत कठिन अंग्रेजी नहीं है बच्चों। यहाँ देख लीजिए, हर चारों कोनों की एक एक सेल क्या हो गई, अदर कोशिकाओं से थोड़ी साइज में बड़ी हो गई, अदर कोशिकाओं से थोड़ी साइज में बड़ी हो गई, बस और कुछ फर्क नहीं है, थोड़ी साइज में बड़ी हो गई है। अब देखते हैं इसका क्या प्रभाव होगा। बाकी सारी कोशिकाएं यहाँ देखिए सब छोटी छोटी साइज की हैं। आगे देखिए, अब इस कोशिका को सिर्फ बाहर निकाल के बता रहे हैं क्या होना है इसमें, इन लार्ज व्यू दिखाते हैं। इस कोशिका क्या करते हैं, यहां से रेड कलर से करेंगे तो आपको समझ में आएगा। यहां आइए, ये देखिए, सपोज करिए स्टूडेंट्स, यह एक कोशिका हमने बाहर निकाली जो थोड़ी बड़ी हो गई थी। अब इस कोशिका में ट्रांसवर्स डिवीजन होंगे, क्या होंगे, ट्रांसवर्स डिवीजन। इसकी गर्दन ऐसे कटेगी, ट्रांसवर्स डिवीजन हो गए, ट्रांसवर्स डिवीजन माने विभाजन, ट्रांसवर्स डिवीजन हो गए, ट्रांसवर्स डिवीजन हो गया, ठीक है। तो जो ऊपर की तरफ कोशिका बन रही है, चूंकि ब्लैक कलर का निकाला है तो हमें ब्लैक से ही बनाना चाहिए था इसको, सॉरी, कलर का विशेष ध्यान रखेंगे बच्चों, जिस कलर का है नहीं बाद में कंफ्यूजन होने लगती है। अब एक कोशिका ये बन गई विभाजन के द्वारा, ये दूसरी कोशिका बन गई, ठीक है, कोशिका दो बन गई एक से, क्योंकि ट्रांसवर्स डिवीजन हो गया। बच्चों जो बाहर की तरफ कोशिकाएं बनी हैं वो ये है, पहला जो बना है इसे कहेंगे primary parietal cell, primary parietal cell, और दूसरी बनी है primary sporogenous cell, primary sporogenous cell, primary sporogenous cell. दो प्रकार की कोशिकाएं बन गई, प्राइमरी पेराइटल सेल और प्राइमरी स्पोरोजिनस सेल, ठीक है, primary parietal cell, primary sporogenous cell, ठीक है। अब इनमें क्या होगा, जो प्राइमरी पेराइटल सेल है स्टूडेंट्स, वह बारी बारी से डिवाइड करके चार लेयर बना देगा, आगे चल के तीन से पांच लेयर बना देगा, डिवाइड कर करके पूरे एक लेयर बनाएगा, भित्तियां बना देगा तीन से पांच लेयर की। कैसा दिखेगा, और फिर इसके अंदर चलते, अब इसके अंदर चल के देखते हैं कैसा दिखेगा वो, या पहले यहीं दिखा दें आप सबको, फिर सही रहेगा। देखिए एक लेयर, दो लेयर, ठीक है, और तीन लेयर, एक लेयर, दो लेयर और तीन लेयर, कुछ इस तरह की लेयर वो बना देगा, ठीक है। अब इसके नीचे प्राइमरी स्पोरोजीनस टिश्यू है, उसकी क्या कहानी है ये मैं बाद में बताऊंगा। पहला जो लेयर बनेगा बच्चों, पहला लेयर होते ही है हमेशा, जो ये जो लेयर है पहली लेयर जो इसकी होगी, अगर हम मान लें पहली लेयर है एंडोडर्मिस, पहली लेयर एंडोडर्मिस, सॉरी पहली लेयर एपिडर्मिस, एपिडर्मिस, पहली लेयर क्या हो जाएगी एपिडर्मिस, बना लीजिए इसको, पहली लेयर हो जाएगी एपिडर्मिस। फिर नीचे थोड़ा बड़ी साइज की, एक मिनट, एपिडर्मिस, इसके नीचे थोड़ी बड़ी साइज की, इसको अलग कलर से थोड़ी बड़ी साइज की एंडोथीसियम, बड़ी साइज की बनती है, इसे कहेंगे एंडोथीसियम, एंडोथीसियम बड़ी साइज की बनेगी तो इसे कहेंगे एंडोथीसियम, एंडोथीसियम। ठीक इसके नीचे बनेगी मिडिल लेयर, इसके नीचे की कोशिका बनेगी उसे कहेंगे मिडिल लेयर, इसे कहेंगे मिडिल लेयर, मिडिल लेयर। इसके नीचे कोशिकाएं बनती हैं उसे कहेंगे टेपिटम, इसे कहेंगे टेपिटम। हरे रंग से लिखा है, कोई दिखाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है आप लोगों को बताइएगा। इसको कहेंगे टेपिटम, ठीक है, मिडिल लेयर और टेपिटम। ये तो बन गए सब प्राइमरी पेराइटल सेल्स, ये बन गए सिर्फ सब के सब प्राइमरी पेराइटल सेल्स है।
ठीक है, प्राइमरी पेराइटल सेल से इसको अब इसके अंदर डालेंगे, लेकिन यह भी तो जानना है हमें कि प्राइमरी स्पोरोजीनस सेल का क्या हुआ। आइए दिखाएं। Primary sporogenous cell, primary sporogenous cell सबसे पहले देखिए ब्लैक कलर की है तो इसको ब्लैक में ही दिखा रहे हैं। सबसे पहले बनाएगी pollen mother cell, pollen mother cell, pollen mother cell, pollen mother cell. सबसे पहले बनाएगी pollen mother cell, pollen mother cell बनाएगी। ठीक है, यहां तक हो गया बच्चों। अभी सब के सब टू एन है, अभी सब के सब टू एन है, किसी में भी एन नहीं हुआ। आगे चल के सिर्फ इसमें अर्धसूत्री विभाजन होगा, सिर्फ इसमें क्या होगा, अर्धसूत्री विभाजन होगा और यह बनाएगा पॉलन ग्रेन। पहले इसको इसके अंदर भर के आप सबको दिखाते हैं क्या बना। यहां मिटा दें, पहले एक हल्की हल्की आउटलाइन बना देंगे ताकि स्ट्रक्चर में दिक्कत ना आए। अब कोशिकाएं बना लें। सबसे पहले एपिडर्मिस, देखिएगा धीरे धीरे एपिडर्मिस बन गया, पूरे में इसी तरह से एपिडर्मिस बन जाएगा। मैं पूरा बना दे रहा हूं ताकि आप लोगों को भी वक्त मिल जाए बनाने का। साथ साथ नोट्स बनाते चलिएगा, जिन लोगों का क्लास में छूट गया था वो लोग भी यहाँ बना सकते हैं, साथ साथ नोट्स बनाते चलें।
देखिए अब यहाँ पर थोड़ा सा ग्रूव है ना, इसको हम स्टोमियम कहते हैं। यहाँ पे कोशिकाएं कुछ पतली होती हैं बच्चों, क्योंकि बाद में नेचर को यह पता रहता है कि यहीं से इसको फूट करके फट करके पॉलन ग्रेन्स को बाहर निकलना है, तो यहाँ पे हल्की हल्की पतली कोशिकाएं पाई जाती हैं। यहाँ पे कोशिकाएं थोड़ी पतली हो जाती हैं, ठीक है, कोशिकाएं थोड़ी पतली हो जाती हैं ताकि यहीं से फट सके आसानी से। इसको इस एरिया को कहते हैं स्टोमियम एरिया, स्टोमियम एरिया। अब ये जो बना हुआ था इसको भर देते हैं इसके अंदर। एपिडर्मिस बनाई दिखाई दे रही है, इसके नीचे हम लोग बना देंगे थोड़ी सी एंडोथीसियम। सिर्फ एक को बना दे रहे हैं बच्चों, बाकी समय बहुत समय लग जाएगा, तो सिर्फ एक को बना दे रहे हैं, ठीक है। ये बन गया पहला ऊपर की तरफ epidermis, epidermis, second one endodermis, epidermis फिर एंडोडर्मिस। अब उसके बाद मिडिल लेयर, ब्लू कलर से बनेगा मिडिल लेयर, मिडिल लेयर। अच्छा, अब इसके नीचे टेपिटम, इसके नीचे बनेगा टेपिटम, इसके नीचे बनेगा टेपिटम। टेपिटम किससे बना है? ग्रीन कलर से, टेपिटम। और फिर बनेगा pollen mother cell, pollen mother cell.
Pollen mother cell, pollen mother cell. सब बच्चों टू एन है। अच्छा हाँ, जो कंपटीशन में पूछा जाता है क्या है इसके टेपिटम का क्या काम है, ये सारी चीजें, ये कैसे कैसे प्रश्न को जवाब दे सकते हैं आप लोग, मैं ये बता देता हूँ आप सबको। देखो बच्चों, जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे वो पहला यही पूछा जाएगा, टेपिटम का क्या काम है। प्रोवाइड न्यूट्रिशन, प्रोवाइड न्यूट्रिशन किसको भैया? Provide nutrition to developing pollen grains, developing pollen grains, developing pollen grains, ठीक है, developing pollen grain, provide nutrition to developing pollen grain. जो पॉलन ग्रेन डेवलप हो रहे हैं उनको कौन न्यूट्रिशन देगा? तो ये टेपिटम देगा, ठीक है, ये टेपिटम देगा। इसीलिए थोड़ी बड़ी साइज का भी बनाया गया है, अलग कलर से भी हम आपको दिखाएं। हमेशा याद रखिएगा, कभी भी क्वेश्चन पूछेगा अगर इसमें से तो दो ही चीज पूछता है जनरली, एक तो टेपिटम के बारे में उसका कार्य पूछेगा, फिर पूछेगा कि पॉलन मदर सेल में कितने, कौन सी अवस्था होगी, तो आप बताएंगे कि टू एन अवस्था पाई जाती है, टू एन अवस्था पाई जाती है। आगे चल के इसके अंदर मियोसिस हो जाता है, और मियोसिस होगा बच्चों तो यही बाद में चल के पॉलन ग्रेन में कन्वर्ट हो जाएगा, पॉलन ग्रेन में कन्वर्ट हो जाएगा। आगे अभी लिखवा रहा हूँ कैसे चलेगा, पॉलन ग्रेन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ऐसे ऐसे करके इन चारों में यही चीज़ है, यहाँ भी वही चीज़ होगी, यहाँ भी वही चीज़ होगी, यहाँ भी वही चीज़ होगी। तो चार चैम्बर में अलग अलग एक एक लेयर पाई जाएगी। पहला epidermis, endodermis, middle layer, tapetum, फिर पॉलन मदर सेल। इसको एक बार ड्रा कर लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम इसको रब कर रहे हैं। अच्छा हाँ, इंडोडर्मिस एक जगह पे जहाँ पे पतली हो जाती है वहां पे स्टोमियम बनता है, और स्टोमियम का क्या काम है, स्टोमियम बाद में वहीं से स्फुटन होता है, वहीं से परागकोश फटते हैं और पॉलन ग्रेन बाहर निकल जाते हैं। ये इंडोडर्मिस जहाँ पे हमने बनाया था इसे क्रॉस एरिया, वहां पर पतले हो जाते हैं। ठीक है, अब हम इस पूरे पॉलन ग्रेन से, मैं पॉलन मदर सेल से कैसे बनता है पॉलन ग्रेन यह दिखाएंगे, यह दिखाएंगे।
Pollen mother cell, black colour से दिखाए थे ना, तो आप लोग उसको रिकॉल करते रहिएगा। ब्लैक कलर से था, ये था pollen mother cell, pollen mother cell, pollen mother cell, ठीक। अब या इसके साथ दो चीजें हो सकता है, या तो सक्सेसिव हो जाए या साइमल्टेनियस डिवीजन हो जाए। क्या मतलब होता है बच्चों, सक्सेसिव डिवीजन हो या साइमल्टेनियस डिवीजन हो, सक्सेसिव डिवीजन हो या साइमल्टेनियस डिवीजन हो। इसका मतलब यह होता है, देखिए एक से दो कोशिका बननी है, एक से दो कोशिका बननी है। कैसे, पहले एक को देख लेते हैं फिर दूसरे को दिखाएंगे। सक्सेसिव में क्या होगा, ये था, इसके दो, इसको दो भागों में विभाजित होना था, दो भागों में विभाजित होना था, इसको मियोसिस के द्वारा दो भागों में विभाजित होना था। जब विभाजन, विभाजन हो ही रहा था उसी दौरान, उसी दौरान इस केंद्र से बाहर की तरफ और इस केंद्र से इधर की तरफ वॉल बनना शुरू हो गया। ध्यान से फिर से सुन लीजिए, जब विभाजन अभी हो ही रहा था तभी केंद्र से इस दिशा में और केंद्र से इस दिशा में धीरे धीरे वॉल का डिपोजिशन शुरू हो गया। और आगे की स्थिति में क्या हुआ, आगे की स्थिति में यह हुआ कि वॉल के बनते बनते, डिवीजन के कंप्लीट होते होते, डिवीजन के कंप्लीट होते होते, यहां से ऐसे देखिए, डिवीजन के कंप्लीट होते होते यहां से, हाँ इसको ब्लू कलर से दिखाया जाए, रुकिए, डिवीजन के कंप्लीट होते होते, ठीक है, इस दिशा में देखिए धीरे धीरे ये बढ़ रहा है, धीरे धीरे ये बढ़ रहा है और न्यूक्लियस अपना डिवाइड हो चुके हैं, न्यूक्लियस अपना डिवाइड हो चुके हैं, ठीक है, न्यूक्लियस अपना डिवाइड हो चुके हैं, ठीक। अब ये धीरे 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 यहाँ बढ़ जाएगा, धीरे धीरे बढ़ जाएगा, तो क्या बना देखिए, ठीक, यहाँ से इस तीर को ऐसे देख लीजिए, यहाँ से ऐसे देख लीजिए। हुआ क्या, सब जब डिविजन्स हो ही रहा था उसी दौरान केंद्र से बाहर की तरफ, केंद्र से बाहर की तरफ प्लेट बनना शुरू हो गई। धीरे धीरे ये प्लेट जाके बाहर की तरफ मिल गई और ये दो सेल बन गए। इसको कहते हैं सक्सेसिव डिवीजन, इसको कहते हैं सक्सेसिव डिवीजन। अब एक बार यह बन गया, फिर क्या होगा, फिर अब फिर ये दो भागों में विभाजित होगा, ये फिर दो भागों में विभाजित होगा, ये फिर दो भागों में विभाजित होगा। यहां देखिए फिर ये दो भागों में विभाजित हुआ। अब पहले इस ऊपर नीचे डिवाइड हुए थे, अब दाहिने और बाएं डिवाइड होंगे, दाहिने और बाएं डिवाइड होंगे, ठीक है। और जब ये बन रहा है, जब विभाजन हो रहा है, तो फिर इनके बीच से ऊपर और नीचे की तरफ बनना शुरू हो जाएगा। ऊपर और नीचे की तरफ क्या बनना शुरू हो जाएगा, वॉल। यहाँ केंद्र से ऊपर की तरफ बनना शुरू हो गया, केंद्र से नीचे की तरफ बनना, केंद्र से ऊपर की तरफ और केंद्र से नीचे की तरफ। और फिर आगे वाले फिगर में हम देखेंगे कि ये पूरी वॉल बन गई है, पूरी वॉल ऐसे बन गई है और यहाँ पर चारों न्यूक्लियस आराम से आ जाएंगे। तो एक पॉलन मदर सेल से, एक पॉलन मदर सेल से फोर पॉलन ग्रेन बनते हैं, फोर पॉलन ग्रेन बनते हैं। क्यों, क्यों फोर पॉलन ग्रेन बनते हैं? क्योंकि मियोसिस के द्वारा, मियोसिस की प्रक्रिया के द्वारा एक से चार संतति कोशिकाएं बनती हैं। मियोसिस की प्रक्रिया के द्वारा एक से, अगर एक सेल है तो उससे क्या बन जाएंगे, एक दो तीन और चार कोशिकाएं बन जाएंगी, एक कोशिका है तो, ठीक है। तो हमें क्या मिला, स्पोर का टेट्राड बना, पॉलन टेट्राड, पॉलन टेट्राड, ठीक है, पॉलन टेट्राड बना लीजिए इस फिगर को, फिर हम साइमल्टेनियस पे चर्चा करेंगे, ठीक है। दिखाई दे रहा है? ठीक, अब हम चलते हैं साइमल्टेनियस पे चर्चा करें। इसे मिटा दें या यहां बना दे रहा हूं, इसको मैं यहां बना दे रहा हूं। साइमल्टेनियस में कुछ नहीं, बस फर्क है क्या, अगर हमने एक पॉलन मदर सेल ले लिया, एक पॉलन मदर सेल ले लिया बच्चों, तो इसके जो सेल है पहले दो में विभाजित होंगे, पहले दो में विभाजित होंगे, ठीक, फिर फिर यही आगे चल के दो और चार में विभाजित हो ये ये साथ साइमल्टेनियस मतलब साथ साथ पहले पूरा डिवीजन हो जाएगा, फिर उसके बाद से टेट्राड का फॉर्मेशन होगा। और उस दौरान थोड़ा सा स्ट्रक्चर भी चेंज हो जाता है बच्चों, थोड़ा सा स्ट्रक्चर भी चेंज हो जाता है। यहीं पे चारों बन जाएंगे, ठीक है, दो बन ही चुके थे, अब दो से ये दो से चार बन गए, दो से चार बन, थोड़ा बड़ा दूर बना दें, दो से चार बन गए। तो अब ये देखिए एक एक दो तीन और चार, तो एक इसमें चला जाएगा, बाद में आगे वाले में फिर एक यहाँ चला आएगा, एक यहाँ चला आएगा, एक यहाँ चला आएगा। इसे हम मिटा देते हैं, इसे हम मिटा देते हैं। लेकिन आमतौर पर जब भी टेट्राड बनेगा, जब भी टेट्राड, तो ये चारों दिखाई नहीं देते हैं, क्यों? एक पीछे की तरफ जाएगा, एक पीछे की तरफ लग जाता है। मैंने आप लोगों को समझाने के लिए बताया था, लेकिन बनता क्या है, एक पीछे की तरफ होता ऐसे है, देखिए, ठीक है, एक दो तीन। तो आप कहेंगे सर चौथा कहाँ गया? चौथा इसके ठीक पीछे, इसके पीछे भी ऐसे शरीफा जैसे लगा रहता है ना, उसी तरह से चार लगे रहते हैं। आप शरीफा देख लीजिएगा, एनोना स्क्वेमोसा फैमिली एनोनेसी, तो उसके पीछे ऐसे लगा रहता है। तो ये इसको भी कहेंगे क्या, स्पोर टेट्राड, पॉलन स्पोर या pollen tetrad, pollen oblique spore tetrad, ठीक है, टेट्राड चार यहाँ बन गए। इसको कहेंगे साइमल्टेनियस। क्या होता है, एक ही बार में दो बना, दो से चार डिवीजन, पहले न्यूक्लियाई डिवाइड हो गए, फिर उसके बाद से एक साथ सब में दीवारें बन गए। इसे कहेंगे साइमल्टेनियस, माने साथ साथ। सक्सेसिव का मतलब एक के बाद एक, एक के बाद एक, पहले एक बार डिवाइड हुआ, फिर वो बन गया सेल, फिर दूसरी बार डिवाइड हुआ, इससे बने टेट्राड। इसे कहते हैं पॉलन टेट्राड का फॉर्मेशन। तो इस प्रकार हमने देख लिया कि कैसे एंजियोस्पर्मिक प्लांट्स में डेवलप होता है पॉलन ग्रेन, कैसे डेवलप होता है पॉलन ग्रेन, जो इस तरह की संरचना आपने हमें देख ली है, ठीक है। हमने ये भी पढ़ लिया है कि ये जो धसा हुआ स्ट्रक्चर है यहाँ से ही फटेगा, इसको स्टोमियम बोलेंगे। क्यों स्टोमियम बोलेंगे? स्टोमियम का क्या कार्य होता है? स्टोमियम का कार्य होता है, इंडोथीसियम क्या हो गया, यहाँ पे पतली सी हो गई थी, तो जब सूखेगा, जब पानी की कमी होगी, थोड़ा सूखेगा, तो क्रैक करके यहीं से फटेगा और सारे पॉलन ग्रेन चारों चैम्बरों से बाहर निकल जाएंगे, ठीक है। हमने यह भी पढ़ लिया कि टेपिटम का क्या कार्य है, टेपिटम का कार्य है न्यूट्रिशन को देना। हमने यह भी पढ़ लिया कि पॉलन मदर सेल एक कोशिका से चार कोशिका कैसे बनती है, उसके दो तरीके हैं, सक्सेसिव और साइमल्टेनियस। अगर हम सक्सेसिव की बात करेंगे तो सबसे पहले न्यूक्लियाई एक बार डिवाइड करेगा, फिर उसी दौरान डिवीजन भी होगा, उसी दौरान सेल प्लेट का निर्माण होगा जिससे दो सेल्स बन जाएंगी, जैसे यहाँ पे आपको नजर आ रहा है। फिर उसके बाद हुआ, फिर दूसरे दूसरी बार न्यूक्लियाई डिवाइड हुआ और बन गया पॉलन टेट्राड। अब बात करेंगे simultaneous division of mother cell में। इसमें देखेंगे डिवीजन एक बार हुआ, फिर तत्काल ही दूसरी बार भी डिवीजन हुआ है और दूसरी बार डिवीजन के होने के बाद वॉल बन गया इस प्रकार से, एक पीछे की तरफ जैसे शरीफा अटैच होता है, इसको भी बोलेंगे पॉलन स्पोर टेट्राड। ठीक है, यहां तक बन चुका है। अब देखते हैं एक मैच्योर पॉलन ग्रेन में एक सिंगल, इसमें से एक सिंगल निकाल देते हैं या एक सिंगल निकाल देते हैं, उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। Structure of the pollen grain, heading लिखिए structure of the pollen grain, heading लिखना है structure of the pollen grain. बहुत सिंपल सा स्ट्रक्चर होता है। देखिए कुछ यूं होगा, पहले इंटाइन हम लोग बना लेते हैं, एक लेयर बना देते हैं, इसके बाद बाहर की तरफ ऐसे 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 दांतेदार संरचना होगी जो कि स्पोरोपोलेनिन एक कंपाउंड होता है उसके कारण बनती है दांतेदार संरचना। इस बाहर वाली संरचना कहेंगे एक्साइन, इस भीतर वाली ब्लैक कलर की संरचना कहेंगे इंटाइन, एक्साइन इंटाइन, ठीक है, एक्साइन और इंटाइन, और इसके अंदर फिर प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ग्रीन कलर में प्लाज्मा मेम्ब्रेन जिसके अंदर जीवद्रव्य अपना भरा रहेगा, ठीक है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, और इसी के अंदर जो न्यूक्लियस होते हैं वो भरे रहते हैं, न्यूक्लियस भरे रहते हैं, ठीक है। तो ये क्या होगा, साइटोप्लाज्म, और ये इसका क्या होगा, न्यूक्लियस। जब एक इसी से दो क्वेश्चन बड़े इंपॉर्टेंट आते हैं। जब पाइनस यानी कि चीड़ के पौधों में प्रजनन की ऋतु आती है बच्चों, तो पॉलन ग्रेन जो है एक तो ऊंचाई पाए जाते हैं, दूसरे इतने हल्के होते हैं कि वो आकाश में उड़ते हैं, और पीले रंग के पाइनस के जो पॉलन ग्रेन होते हैं वो पीले रंग के होते हैं। यहाँ मैं लिख देता हूँ ताकि याद आए। पाइनस के पॉलन ग्रेन, पाइनस का मतलब चीड़ के पॉलन ग्रेन रिप्रोडक्टिव पीरियड में उड़ते हैं हवा में, पीले रंग के होते हैं, yellow in colour, yellow colour के होते हैं। तो पूरे इतने छोटे छोटे आकाश में उड़ रहे होते हैं, इसी को कहते हैं sulphur shower, S U L P H O R, sulphur shower. ऐसा लगता है ना कि सल्फर की बरसात हो रही है, सल्फर की बरसात हो रही है। अगर आप सफेद रंग की शर्ट पहन के उस दौरान निकल गए तो ये मान के चलेगा कि आप आएंगे तो पीले होकर के आएंगे, इतना ज्यादा निकलते हैं पाइनस में पॉलन ग्रेन। इसको कहते हैं सल्फर शावर की घटना। सल्फर शावर की घटना बड़ा इंपॉर्टेंट है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, अक्सर पूछ लेते हैं लोग इंटरव्यू वगैरह में कि do you know about sulphur shower process या फिनोमिना। बिल्कुल जानते हैं क्यों। सल्फर शावर प्रोसेस कोई अलग से सल्फर की वर्षा नहीं हो रही है। सल्फर क्या हुआ, <laughs> पीले रंग का पॉलन ग्रेन पाइनस से निकला, आकाश में करोड़ों पॉलन ग्रेन दौड़ रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनको गाइनोसियम में पहुंचना है। तो वो एकदम आकाश पीले रंग का धुंध चलता है, इसी को कहते हैं सल्फर शावर। ठीक है, अब हम बात करते हैं अपने बैक टू द टॉपिक. ठीक, इसी में एक हल्का सा पोर जैसी संरचना होगी, इसी में एक हल्का सा पोर होगा जिसे हम कहेंगे जर्म पोर, जर्म पोर। ठीक, जब निकलना होता है, जब निकलना होता है शावर को या पॉलन ग्रेन को शेड होना होता है, पॉलन सैक से बाहर निकलना होता है, तो आगे चल के इसमें एक डेवलपमेंट होता है। क्या होता है डेवलपमेंट? इसी पोर से, इसी पोर से पहले हाँ, ग्रीन कलर से बना लें ये हल्का सा, देखिए इसी यहाँ पोर था ना, तो यहीं पे एक ऐसे हल्का सा, ठीक है, जर्म ट्यूब बन गया हल्का सा। जर्म पोर से जर्म ट्यूब निकलता है, जर्म पोर से जर्म ट्यूब निकलता है। और जो बाकी के स्ट्रक्चर हैं वो एज इट इज ही रहते हैं, कहीं ऐसा नहीं एक साथ छोड़ के चले जाएं, वो यहीं रहेंगे। क्योंकि फाड़ के बाहर निकल गया है तो वहीं रहेंगे। और फिर इसके बाद रेड कलर का एक्साइन आ जाएगा, एक्साइन, ये होगा इंटाइन, ठीक है। अब ये जो न्यूक्लियस था, ये जो न्यूक्लियस था, पहले ये दो भागों में विभाजित हो जाता है, पहले ये दो भागों में विभाजित होता है, ठीक है, ट्यूब सेल और जनरेटिव सेल। ट्यूब सेल।